अरे कला कल उठा, कल रात में इतना मारे, और आज दिन में तुम चलने भी लगा अरे वो तो चाचा हम को पेंट किलर दिये तब ही हम यहाँ पर बैटे हैं नाई तो हिल भी नहीं पारे थे, इसलिए आज पेंट बेंट भी पॉट्टी कर दिया हम अरे क्या पेंड बे पोटी कर दिया तुम तो साथ करके हैं कि ऐसी आ गया है अरे साथी करके ऐसे तो री नहीं पागल हैं क्या हम और ये बताएं कल जह मार कर मेरा सर्ट लेकर चले गए वो कांकी है कहां है हमरा सर्ट आरे वो फार के फेक दिये, और क्या सुन रहे है हम, तुम चाचा को बोले हो कि तुम हमसे मिटिंग करना चाते हो, हाँ करना चाते है मिटिंग, हाँ तो बताओ, क्या चाहिए तुमको अपना चाचा से, हमको जेल से आजाद होना है, क्या तुम हमको जेल से निकलवा सकते हो, अरे हम तो तुमको इस दुनिया से भी निकलवा सकते है तो जेल कौन सा बड़ा बात है क्या तुम हमको सपना दे सकते हो अरे चाचा जब तुम गोरा कदू और टकता से बदला ले सकता है जेल में बैठे बैठे सपना हम से क्यों महांग रहा ले लो जाओ अगर हम जेल मेंगे तो हम तुमने क्या भी गाल लेंगे तुम चाहो तुमको जेल में मढवा भी सकते हो आरे हाँ तुम सही बोले साथ कुछ हम कर सकते है वो भी जेल में बैठे बैठे लेकिन तुमको सपना के दिल से बहार नहीं निकाल सकते है वो सिर्फ तुम ही कर सकते हो तुम अपने उपर उसको इतना गुस्सा दिलवाओगे कि वो तुमको छोड़ कर किसी से भी शादी करने के लिए तयार हो जाए तब हम सपना को अपनाएंगे अरे चाचा जब तुमको इतना सारा चीज पता है तो ये नहीं पता है इस सपना का साधी गोड़ा करदसे होने वाला है वो तो आमको पहले ही बोल चुकी है तो और क्या हम गुस्सा दिल्यों उसको अपने उपर आरे तुमको प्यार का मतलब नहीं पता है वो तुमको जला रही है लेकिन आज भी वो तुम से प्यार करती है तुमको तो वही दिख रहा है जो टकला सपना दिखा रही है और हम जेल में बैठे बैठे वो देख सकते है जो तुम नहीं देख सकते हो क्योंकि तुम कान का और आंक का दोनों का कच्छा हो ठीक चाचा आप यही चाहते हैं न कि हम जेल से बाहर जाकर सपना के मन में अपने प्रती गुस्सा बढ़ दे ताकि वो आप की हो सके और कुछ नहीं ने कर नाम को बाहर जाकर बाकी तो सारा चीज आप अपने कर लिजेगा ना हाँ तुमको सपना को तो गुस्ता दिला नहीं है लेकिन गोरा का दूसरे भी बदला तुम ही लोगे क्योंकि जब तुम मेरा आदमी बनी चुके हो तो बाहर जाके मेरा काम तुम ही करोगे एक ही काम के लिए दूसरा आदमी को बाहर काय भेजे और ऐसे भी तुम मेरा भती ज पर तुमको समभलने वाला कोई नहीं मिलेगा चलो जा अब तुम आराम करो कल तुम आजाद हो जाओगे लेकिन एक बार ध्यान में रखना जेल से बाहर निकलने के बाद किसी को भी यह नहीं बता होगे कि हम तुमको बाहर निकलने है और हम इस जेल में है अरे चैचे टकडा को पता नहीं चल जाएगा कि हमको जेल से कौन बार निकाला जब मेरा कोई अपना बचाई नहीं है तो हमरा ऐसा ऐसा आदमी से सैटिंग हो गया है न कि अगर वो जेल में कितना भी हाथ पैर मार ले लेकिन उसको पता नहीं चलेगा कि हम इस जेल में बैठे है और अही बत ये कि तुम जेल से कैसे निकले तो इसका जवाब तुमको क्या देना है हम बताते है मेरा एक वकील है चूरन बोल देना वकील चूरन मेरा बेल करवाया है कूछेगा काहे करवाया है तो कहे देना कि एक बार उसका रस्ता में एक्सिडेंट हो गया था तो हम उसको होस्पीटल लेके गये थे तो उसको पता चला मेरे बारे में कि हम जेल में है तो वो मेरा बेल करवा दिया बाकी चूरन को हम अपने समझा देंगे वो समाल लेगा चलो अब जा आराम करो अरे काला कदू कब आया घर चलो इसी से पूछते है काला कदू उठो उठो ए काला कदू उठो अरे क्या हूँ आप आपा काया उठो रहे हमको तोने दिजिए तीन चाहे दिन से बिल्कुल नहीं सोय है आरे तुम जेल से बाहर कैसे आ गया आरे कैसा बाप है आप अपना बच्चा को अपने सामने देखकर खुशी नहीं हुआ आपको उल्टा पूछ रहे तुम जेल से बाहर कैसे आ गया जैसे लगता है आप यहीं चाह रहे थे कि हम जेल में रहे जिन्दगी बार? आरे हम ऐसा बोले? हम ऐसा कहें चाहेंगे तुम्रे लिए? हम तो तुम्रे लिए वकील ढूंड रहे थे लिकले आरे आपको वकील नहीं मिल रहा था ना? और एक वकील हमको छुडाने के लिए दिन रात महिनत कर ला था वही वकील हमको बाहर निकाला है उस वकील का नाम चूड़न है उस वकील का एक्सिडेंट वाता था हम उसको होस्पिटल पहुंचाए थे उसी आइसान का बदला चुकाने के लिए वो हमको बाहर निकाला आरे चलो कुछ तो अच्छा काम किये अपने जीवन में तुम आज तुमको बाहर देखकर खुश नहीं हुआ जेल में आकर तो बोल रहता कि तुम बड़ा दुखी है हम जेल में है तो अरे हां तुमको बाहर देखकर बहुत खुश है अच्छा वाज़ो तुम जेल से बाहर आगे लेकिन इकाला कर लुटा जेल से निकला कई से हमको पता लगाना पड़ेगा काला कद्दू, तुम जेल से बाहर आ गए हम तुमको बाहर देखकर बहुत खुश है हाँ, आ गए हम जेल से तो इसमें इतना दाथ निकाल कर खुश क्या आ रही हो तुमको तो दुखी होना चाहिए तुमको इतनी ही मेरी चिंता थी, तो जेल में क्यो नहीं मिलने आई हम से काला कद्दू, हम आने वाले थे, पर पापा मना किये थे आरे, हमको सब पता है, बाहना बनाने की कोई चोड़त नहीं है हम सब समस्ते हमको मत सिकाओ अरे वाह काला का दुगा, तुम तो दिल खुश कर दिया आज सपना की इतनी अच्छी बेजती किये हो, हमको जैसे ही पता चला हमसे रहा नहीं गया तो सोचे तुमको फोन करके शाबासी दे, ऐसे ही मल लगा करो, दोनों चाचा भतीजा ऐस करेंगे अरे कहां चले गए तुम, हम तुमको शाबासी दे रहे है, कम से कम थैंक्यू तो बलो, चूप हो गया अगदाम थैंक्यू चचा, बहरा आपको ये बात कैसे पता चली कि हम सपना के साथ क्या की है अरे बेटा, हम अपना एक आदमी के पीछे हमेशा दूसरा आदमी लगा के रखते है, ताकि वो हमको पूरा रिपोर्ट पहुचाते रहे, क्योंकि अगर हमको पता चलता है कि कोई हमको धोका देने की कोशिश भी कर रहा है, तो उस साले को गोली मर देते है चला रखो फॉन, काम करते रहो गोली तो साले हम तुमको मारेंगे तकला पापा आप पता कि ये काला कदू जेल से कैसे निकला अरे हाँ हाँ पूछे जेलर से, तो वो बोला चूरन वकील निकला है उसको जेल से क्योंकि काला कदू कभी उसका जान बचाया था अगर इस बार भी आप सभी मिलकर होने वाले चुनाव में वोट देकर जितवाते हैं तो टकाप लोग को पाइटी देगा टकला पाइटी मतलब नहीं समझे भाई ओंबान अगर हम जीतेंगे तो हमना टकला पाइटी भी तो जीतेगा तो देखिए इसको कईते हैं नेता पबलिक हमरे उपर सवाल उठाया उसका जवाब लेके आ गया अरे जीतेगा वाई जीतेगा टकला पाइटी जीतेगा देखा गुरा कद्दो दूपर कर नेता लोग जनता लोग को बरबग बनाता है और देखे हम भी कैसे बेवकूफ बनाएं अरे आप तो वादा किये ने टकला पापा बेवकूफ कहों बनाएं अरे हम क्या है गुरा कद्दो आप तो टकला है अरे भकुआ वो नहीं पूछ रहे हम हम नेता है ना आज हम जो भी वादा किये जब हम इलेक्शन जीत जाएंगे तो पूरा थोरी न करेंगे कभी सुने हो इलेक्शन जीतने के बाद निता काम करता है अगर जनता हम से पूछेगी तो बल लेंगे अप पोजिसन वाला हमको कई नहीं नहीं दे रहा है तो कैसे करेंगे समझे भकवा अभी तुमको पलिटिक सीखने में समय लेगेगा हमरे साथ रहो दीरे दीरे सीख जाओगे चलो सोजा बहुत रात हो गया अरे कैसा घटिया लर्का को हम अपना रूम में सोला दिये क्या करा आए गुरा कदू क्या करा तुम सो रहे पापा अरे वो तो हमको भी दिखाई दे रहा है तुम सो रहा है उसके अलावा क्या करा तुम उसके अलावा पापा अगर नींद आ जाए तो सपना देखेंगे बहुत दिन हो गया है सपना नहीं देखे है अरे बेब कुछ साला हम उसका बत नहीं कर रहा है अरे पापा आप हम कुछ साला बोल रहे है हम तो आपका दमाद है ना अरे वो वाला साला नहीं बोल रहे है साले हम बोल रहे है कि क्या गंदा हरकत कर रहे हो मेरा रूम में तुम अरे कहां कोई गंदा हरकत कर रहे है अरे बदबु कहां से आरा रूम में अरे अभी जो तुम छोड़े उसके बारे में बोल रहे हैं हम छोड़े हैं, क्या छोड़े हम अरे चुप साला भगवा, सोजा इतना किलियर बोल रहे हैं, उसके बाद भी अक्टिंग करता है और कल से तुम अपना घर में सोना नई पापा, हम तो आपके साथी सुएंगे, हमको बहुत अच्छा लगता है ठीक है, सुना, सुना, चुला